लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दवाना मत देए माथाडी नेता नरंदरपाटीन ने एपीमसी के माथाडी कामगारों को सावधान रहने की अपील की है असल में एपीमसी में कुछ लोग इस बात का प्रचार कर रहे हैं कि सीड को माथाडीयों को सीधे मकान दे रही है इसके लिए पैसे लेकर रेजिस्ट्रेशन भी किये जा रहे हैं जबकि सिटको और सरकार की ओर से ऐसे किसी भी योजना की घोशला नहीं हुई है माथारी नेता नरंदर पार्टिन ने एक नोटिफिकेशन जारी कर इसे अफवाव बता है और माथारी कामगारों को इसे सावधान रहने की अपील की है सिटको के मेगा हाउसिंग योजना के घरों का वंटन तेज हो गया है हलांकि अब इसकी आड में कुछ दलाल माथारी कामगारों को फसाने की फिराक में जुट गए है एपीमसी मंडियों में आपर चार जोरों पर है कि सिटको माथारीों को सीधे घर देने की तैयारी में है इसके लिए कुछ माथारी टोलियों में रेइश्ट्रेशन भी चल लहा है माथारी नेता नरंदर पाटिल ने आज इस धादली पर खुलासा करते हुए साउधान रहने की अपील की उन्होंने कहा कि माथारी कामगारों के लिए मेगा हाउसिंग योजना में पांच फिस्दी कोटा रक्षित है लेकिन सिटको द्वारा डाइरेक्ट घर देने की कोई भी योजना नहीं घोसित की गई है नरेंदर पाटिन ने कामगारों से ऐसी किसी भी जूटी अफवा या योजना पर विश्वास ना रखते हुए साउधान रहने की अपील की उन्होंने कहा कि पहले भी ऐसी धोखा धड़ी हो चुकी है इसलिए ऐसी आर्थिक लूट से बचने के लिए स्वैम साउधान रहने की जरूरत है उन्होंने कहा कि अधि माथारी कामगारों के लिए कोई योजना भविश्व में आती है तो नियमा नुसार उसकी सूचना जरूर दी जाएगी Bureau Report, TB1 India